नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, अगालेगा। अगालेगा मिलिट्री बेस इंडिया का जो आज के समय कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है इन मॉरिशस। ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर आपको आसानी से आर्टिकल्स मिलेंगे नहीं, बहुत कम आर्टिकल्स हैं, वीडियोस और भी बहुत कम है। मुझे याद आ रहा है कि I think दो तीन साल पहले मैंने इस पर एक वीडियो बनाई थी, बहुत टाइम पहले। मगर यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये मिलिट्री बेस इंपॉर्टेंट किस लिए है, इस पर काम किस स्पीड से चल रहा है और कब इंडिया ने इसकी डील साइन करी थी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना। फर्स्ट ऑफ ऑल आजकल ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि Lowy institute, Lowy by the way एक ऑस्ट्रेलिया बेस्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है। ये वेरियस रिपोर्ट्स, इंडेक्सेस पब्लिश करते हैं। इनका एक बहुत ही फेमस इंडेक्स है एशिया पावर इंडेक्स। तो इन्होंने हाल ही में एक रिपोर्ट पब्लिश करी और ये बताया कि इंडिया बहुत ही तेज़ी से, सैटेलाइट इमेजेस से हम देख पा रहे हैं कि इंडिया बहुत ही तेज़ी से इस आइलैंड पर मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर रहा है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है article Agalega a glimpse of India's remote island military base. और ये मिलिट्री बेस ज्योग्राफिकली कहाँ पे है ये बताने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि पिछले सात साल में यहाँ पे कितनी तरक्की हुई है। अक्टूबर 2014 में अगर हम देखें तो ये हालत थी इस पूरे टापू की, काफ़ी हद तक रिमोट है, बस एक मिलिट्री स्ट्रिप थी यहाँ पर। और अब अगर हम देखें दिसंबर 2020 की तस्वीरें तो ये आपके सामने दृश्य है। इंडिया ने एक बहुत ही बड़ी स्ट्रिप यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर दी है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे कई और बिल्डिंग्स हैं, परहैप्स फ्यूल के लिए और भी इंपॉर्टेंट सप्लाईज के लिए। और इसको बनाने के लिए कई इंडियन वर्कर्स हैं, करीब 80 से लेकर 150 के आसपास इंडियन वर्कर्स हैं जो यहाँ पे काम कर रहे हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस पूरे टापू की जो टोटल आबादी है यही है 300। तो ऑलरेडी यहाँ पर 150 के आसपास इंडियन वर्कर्स बुलाए गए हैं और ये यहाँ पर रह रहे हैं। और बहुत ही जल्द बताया जा रहा है कि हो सकता है कि यहाँ पर और ज़्यादा डेवलपमेंट हो। इंडिया रैपिडली आने वाले एक साल में इस आइलैंड को बना देगा एक बहुत ही important military base in the Indian Ocean region. और अगर हम बात करें लोकेशन की तो अगालेगा एक्चुअली दो आउटर आइलैंड्स का कॉम्बिनेशन है, दोनों आइलैंड्स पार्ट है मॉरिशस के। और यहाँ पे आप अगर देखेंगे मैप, ये यहाँ पे है हमारा प्यारा भारत, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये अफ्रीका है, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये बीच में हिंद महासागर इंडियन ओशन और मेडागास्कर देश के काफ़ी करीब यहाँ पे आपको दिखेगा अगालेगा आइलैंड। और एक बार इसको जो थ्री डी मैप है इसमें भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे मैं जूम इन कर रहा हूँ और मॉरिशस एक्चुअली पूरे इंडियन ओशन में काफ़ी वाइड स्प्रेड अपने आप पे देश है। और ये है यहाँ पर अगालेगा आइलैंड। Now Agalega island से कितना दूर है मॉरिशस का मेन आइलैंड जहाँ पे इनका कैपिटल भी है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं जूम आउट कर रहा हूँ और इंडिया का मिलिट्री बेस यहाँ पे है और यहाँ पे आप देखोगे ये है यहाँ पे मॉरिशस का मेन आइलैंड। और मेन आइलैंड पे यहाँ पे आपको दिखेगी राजधानी मॉरिशस की, ये है पोर्ट लुइस। और बिल्कुल पास में एक और टापू है, ये है रियूनियन आइलैंड। ये एक्चुअली बिलोंग करता है फ्रांस को। जी हाँ, फ्रांस यूरोपियन कंट्री, मगर ये है इनकी एक ओवरसीज टेरिटरी। तो यहाँ पर फ्रांस का मिलिट्री बेस है, इसका भी एक्सेस तो है इंडिया को, मगर इंडिया का खुद का यहाँ पे ये मिलिट्री बेस है नहीं।
आगालेगा आइलैंड से आप कह सकते हैं कि इंडिया और फ्रांस प्रॉपरली इक्वल टर्म्स पे कोऑपरेट कर पाएंगे यहाँ पर मोजाम्बिक चैनल के एरिया के आसपास। और मॉरिशस बाय द वे एक ऐसा देश है जो हाल ही में काफ़ी न्यूज़ में भी था, क्योंकि मॉरिशस की आबादी है बारह लाख सत्तर हज़ार के आसपास और इंडिया ने हाल ही में इस देश के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन किया है। जी हाँ, मॉरिशस एक्चुअली पहला अफ्रीकी देश है जिसके साथ इंडिया ने साइन किया है एक एफटीए। अब यहाँ पे आप कहोगे मॉरिशस के अफ्रीका में आता है, तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। आपने मैप पे देखा होगा, सिंस ये मेडागास्कर के काफ़ी करीब है तो ज्योग्राफिकली मॉरिशस को हम एशिया का पार्ट नहीं मानते, मॉरिशस है एक अफ्रीकन देश। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सामने ये आता है कि इंडिया ने मॉरिशस के साथ ये military बेस की डील कब करी। देखो, इसकी बात शुरू हुई थी 2015 में और इनिशियली इसको बहुत ही सीक्रेट रखा गया, क्योंकि हम ये नहीं चाहते थे कि मॉरिशस के लोग ये समझना स्टार्ट कर दें कि इंडिया यहाँ पे ऑक्यूपाई कर रहा है या फिर इंडिया यहाँ का एरिया कब्जा रहा है। तो इनिशियली इस पर बहुत कम बातचीत हुई। 2018 में प्रॉपरली इस पर काम स्टार्ट हो गया और यहाँ पे आप देखोगे ये अक्टूबर 2018 का आर्टिकल है फ्रॉम दी इकोनॉमिस्ट और यहाँ पर कह रहे हैं India to help develop air strip in Agalega. मगर उस टाइम भी चाइना ने पूरी कोशिश करी कि इंडिया यहाँ पर एक मिलिट्री बेस कंस्ट्रक्ट ना कर पाए। चाइना फंडेड जो कई ग्रुप्स हैं इन्होंने यहाँ पर इंडिया के अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया और ये कहा कि इंडिया यहाँ पर रिप्लेस कर देगा इंडिजिनस पॉपुलेशन को, और इंडिया ने बहुत ही मुश्किल से जो ये प्रेशर है ये रेजिस्ट करके यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कायम रखा। और आज के समय आप अगर देखो तो अगालेगा आइलैंड काफ़ी हद तक तैयार हो चुका है। और अभी के लिए इंडिया ने कितने पैसे इन्वेस्ट किए हैं इस मिलिट्री बेस के लिए, तो टोटल अराउंड 87 मिलियन डॉलर्स यहाँ पे इन्वेस्टेड है। मगर जो एक्चुअल अमाउंट है उसके बारे में हमको पता नहीं है, एक्चुअल अमाउंट एक्चुअली इससे काफ़ी ज़्यादा भी हो सकता है। और देखो जो यहाँ पर लंबी एयर स्ट्रिप्स बनाई गई हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के बोइंग पी एट पोसाइडन फ्लीट के लिए। आपको पता होगा पी एट पोसाइडन जो है ये हमने लिया है फ्रॉम यूएस। ये है एक सबमरीन हंटर, पनडुब्बी को हंट करने के लिए, उसको मारने के लिए एक बहुत ही अच्छा एयरक्राफ्ट है। और माना यह जा रहा है कि एक बार यहाँ पर एयर स्ट्रिप्स तैयार हो गई तो इंडिया डेफिनेटली तीन चार बोइंग पी एट पोसाइडन यहाँ पर डिप्लॉय करके रखेगा ताकि कभी भी चाइना की सबमरीन्स यहाँ पर डोमिनेंस हासिल ना कर पाए। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि मॉरिशस इस सब के लिए तैयार क्यों हो गया। देखो इसके बहुत से रीज़न है, इसके पीछे इंडिया का इन्फ्लुएंस, इंडिया का पैसा, बहुत से रीज़न है यहाँ पर। इंडिया ने ऑब्वियस सी बात है मॉरिशस को बहुत सारा सॉफ्ट लोन भी दिया in the form of line of credit. यहाँ पे आप देखोगे आर्टिकल है 2019 का कि मॉरिशस ने लॉन्च किया है पहला phase of 525 million light rail system, इसको फंड कर रहा है इंडिया। उसके अलावा मॉरिशस की आप अगर आबादी देखो तो यहाँ पे 48% जो लोग हैं ये फॉलो करते हैं हिंदू फेथ को। इंडिया को लेकर काफ़ी एक अफेक्शन है, एक लगाव है इंडिया के प्रति। यहाँ पर मॉरिशस को अपने आप में काफ़ी बार लिटिल इंडिया भी कहते हैं। और आप जान के हैरान होंगे कि एक टाइम पर मॉरिशस के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे ये थे एक फॉर्मर रॉ एजेंट। कभी गूगल करिएगा ये नाम, विभूति भूषण नंदी। ये एक इंडियन आईपीएस ऑफिसर थे, इंटेलिजेंस ऑफिसर, रॉ के लिए काम किया।
आईबी के लिए काम किया और बाद में अपने करियर के लेटर स्टेज पर Mauritius में इंडिया का इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा था कि, कि Mauritius देश के ये बन गए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र। तो आप समझ सकते हैं कि इंडिया की इन्वॉल्वमेंट Mauritius में बहुत डीप है। अब तो हमने यहाँ पर एक एफटीए भी साइन कर लिया है, तो Mauritius में इंडिया का पहला मेजर अगर मिलिट्री बेस बनता है इन द इंडियन ओशन, तो ये काफ़ी हद तक एक्सपेक्टेड था। हाँ, पॉसिबिलिटी है कि इन द फ्यूचर, आज से हु नोस पाँच छः साल बाद सेशल्स या फिर और कई कंट्रीज़ में भी, इवन मैं कहूँगा मालदीव्स में भी हम एक मिलिट्री बेस बनाए। मगर Mauritius का जो मिलिट्री बेस है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये काफ़ी करीब है मोजाम्बिक चैनल और रियूनियन आइलैंड के। और फाइनली मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा यहाँ पर कि शागोस आर्कीपेलगो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रीजन है नियर मालदीव्स, ये एक डिस्प्यूटेड रीजन है, डिस्प्यूटेड ग्रुप है आइलैंड्स का, टापुओं का, किन दो देशों के बीच में? एक तो है Mauritius, सेकंड कंट्री यहाँ पे कौन सा है? इंडिया, पाकिस्तान, यूके या फिर चाइना? कमेंट सेक्शन में करो इसका आंसर, सही आंसर आपको मिल जाएगा इसकी PDF में। तो ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.